हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे HCC की और इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर कुछ हमें कमेंट्स भी आए थे। तो यहाँ पर सबसे पहले तो अगर देखें तो छत्तीस रुपये के साढ़े छत्तीस के आसपास की इसने क्लोजिंग दी। यहाँ पर अगर देखें सबसे पहली बात है इसके ऊपर जो हम वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, इसकी जो है हम डिलीवरी वॉल्यूम जो है वो देखेंगे कि पूरा हफ्ते के ये जो है पूरे तीन चार दिन में कितना डिलीवरी वॉल्यूम रहा। और अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। इसके ऊपर जो है हम जब ये बारह तेरह रुपये के आसपास का था तब से इसके ऊपर हमारी कवरेज है, उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। पहले तो आप यहाँ पर देखें तो एक कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न बना यहाँ पर ऐसा लग रहा था, और उसके बाद अभी इसका जो है ब्रेकआउट भी आया है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इस हैंडल की अगर बात करें तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो है चालीस रुपये से लेकर बयालीस रुपये तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है। तो सबसे पहले तो अगर जिनकी इसके अंदर होल्डिंग है ये वीडियो उनके लिए है खास करके, क्योंकि अगर कोई नई पोजीशन इसके अंदर, इसके अंदर अगर बनाना चाहे तो मतलब कि थोड़ा सा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अभी जो है फेवरेबल नहीं लग रहा, क्योंकि अगर इसका स्टॉप लॉस की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि स्टॉप लॉस जो है ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के आसपास का जो है एक लगाना पड़ सकता है, बिकॉज की तो ये जो है मतलब कि रिस्क और रिवॉर्ड दोनों ही जो है मतलब कि सेम सेम यहाँ पर जो है एक दिख रहे हैं अभी फिलहाल कहीं ना कहीं। तो या तो फिर एक और स्ट्रेटेजी आप ले सकते हैं, अगर कोई खरीदना चाहता है तो छोटी क्वांटिटी में अगर ट्रेड लेना चाहता चाहता है तो ले सकता है। तो दो स्टेप में अगर बाय करे तो बेहतर रह सकता है, एक तो करंट मार्केट प्राइस के ऊपर और दूसरा जो है तीस रुपये के आसपास अगर आता है तब की बात है, तो जो है एक एवरेज प्राइस जो है रह सकती है। और फिर जो है स्टॉप लॉस तो जो है ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के आसपास का ही रख सकते हैं, तो, तो छोटा मतलब कि छोटा स्टॉप लॉस यहाँ पर रह, रह सकता है। खैर फिलहाल यहाँ पर जिसकी अंदर इसके अंदर होल्डिंग है तो वो जो है इसके अंदर सपोर्ट और रजिस्टेंस वो इसके ऊपर जो है नज़र रख सकते हैं, जो कि ये जो है काफ़ी यूज़फुल रह सकते हैं। क्योंकि अगर रजिस्टेंस की बात करें तो अगर एक रजिस्टेंस पार होता है किसी भी शेयर के अंदर तो उसके बाद जो है जो इसका दूसरा रजिस्टेंस होता है वहाँ पर जाने की इसकी संभावना हो सकती है। और अगर सेम चीज़ अगर सपोर्ट की बात करें तो एक सपोर्ट टूटता है तो दूसरे जो नीचे के सपोर्ट है वहाँ तक जाने की संभावना हो सकती है, कोई भी शेयर की बात करें तो ये सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। तो यहाँ पर अभी देखें तो जैसे कि ये इस कप एंड हैंडल का निचला इसका जो लो है वो जो है अट्ठाईस रुपये के आसपास यहाँ पर है, और इन दोनों के बीच का जो गैप है ये इसका हैंडल ऊपर का और नीचे का ये लो, उतनी ही जो है तेज़ी और आने की संभावना जो है हो सकती है। मतलब कि अगर इसका ये जैसे कि इसने अभी ये ब्रेकआउट दिया है तब तो यहाँ पर जैसे कि ये नीचे अगर बात करें अट्ठाईस रुपये के आसपास का लो बनाया था, और यहाँ पर जो है इस कप का मतलब कि लो जो है अट्ठाईस रुपये के आसपास का दिख रहा है, और हाई की अगर बात करें तो ये जो है इसका हैंडल का तो मतलब कि चौंतीस रुपये के आसपास का वो दिख रहा है। तो यहाँ पर अट्ठाईस और चौंतीस तो तकरीबन जो है सिक्स रुपीज़ के आसपास का जो है डिफरेंस है। तो मतलब कि अगर चौंतीस रुपये को अगर इसने पार किया है, वहाँ पर ये जिसने ब्रेकआउट दिया है तो चौंतीस प्लस सिक्स अगर करें तो फोर्टी रुपीज़ तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है, जो कि इसका एक नज़दीकी रजिस्टेंस हो सकता है। उसके बाद देखें तो फोर्टी टू रुपीज़ के आसपास भी मतलब कि जाने की इसकी संभावना हो सकती है। वो हम अभी देखेंगे मंथली चार्ट के ऊपर। पहले तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिनको नहीं पता उनको बता दो, यहाँ पर आप ज़रा इसके प्राइस को देख सकते हैं। तीनों ही HCC जब बारह तेरह रुपये के आसपास का था तब से इसके ऊपर हमारी कवरेज है। साथ साथ I R F C का प्राइस ज़रा देखिए, तब पच्चीस छब्बीस रुपये के आसपास का था। आर सी एफ की अगर बात करें तो वो भी नब्बे रुपये के आसपास का था। अब इस तीनों के प्राइस आप यहाँ पर देख सकते हैं।
आरसीएफ की बात करें तो अभी 180 के आसपास है। और ये जो वीडियो है यह भी आप देख सकते हैं नाइन मंथ नौ दस महीने पहले की है, आसपास की है। तो आरसीएफ की बात करें और यहाँ पर आईआरएफसी तो जो है इसने तो मल्टी बैगर रिटर्न दिए है, एक सौ तिहत्तर रुपये के आसपास का अभी जो प्राइस चल रहा है। तो ऐसे ही जानकारी के लिए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ साथ जो है हम डेली एक शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं, वो भी ज़रूर देखा करें। देखिए आप ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन हम हमारे दूसरे वीडियोस देख सकते हैं, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। कुछ शेयर के अंदर जो है तुरंत तेजी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। तो मतलब कि ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन आप हमारे दूसरे वीडियोस देख सकते हैं, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं डेली चार्ट के ऊपर, जैसे कि हमने ये देखा। अब यहाँ पर जो है इसके पहले तो कारोबार की बात कर लेते हैं। तो डिलीवरी वॉल्यूम कैसा रहा, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे गुरुवार के दिन, कल के दिन अच्छी खासी डिलीवरी उठी है, तीन करोड़ और पच्चीस लाख की डिलीवरी, और वो भी थर्टी फोर परसेंट की एनएसई के ऊपर। और वॉल्यूम भी टोटल जो है काफ़ी अच्छा था। साथ साथ अब जो है हम इसके प्रीवियस डे की भी जो है डिलीवरी वॉल्यूम देखेंगे तो ये जो लास्ट ओवर जो ये लाइन है ये डिलीवरी वॉल्यूम की लाइन है। और यहाँ पर अगर देखेंगे इसका ये क्लोजिंग प्राइस है, तो यहाँ पर भी इसकी आप नज़र रख सकते हैं कि कहाँ पर किस प्राइस के आसपास जो है कितनी डिलीवरी उठी। तो यहाँ पर जैसे कि देखें पिछले चार दिन की अगर बात करें, हालांकि ये हफ्ता तो जो है तीन दिन का ही था, लेकिन प्रीवियस चार हफ्ते की अगर बात करें तो तकरीबन तकरीबन यहाँ पर अगर देखेंगे तो दस करोड़ के आसपास की डिलीवरी उठी है, दस करोड़ शेयर्स की इसके अंदर। अब इसको गिनती कर सकते हैं। तो अच्छी खासी इसके अंदर एक्यूमुलेशन हुआ, और ये भी जो है ऊपर के प्राइस के ऊपर, ये चौंतीस रुपये के से छत्तीस रुपये के बीच में, तो यहाँ पर अच्छा खासा एक्यूमुलेशन हुआ ऐसा लग रहा है। साथ साथ अगर आप और पीछे थोड़ा सा जाएंगे तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तकरीबन यहाँ पर भी जो है एक अच्छी खासी डिलीवरी उठी थी, ये भी चार दिन के आसपास, और ये तब भी इसका प्राइस जो है इसी लेवल के आसपास था, तैंतीस चौंतीस के आसपास मतलब। तो यहाँ पर एक अच्छा खासा एक्यूमुलेशन हुआ है, तो ऐसा लग रहा है कि ये चालीस बयालीस तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है। अब यहाँ पर इसके पंद्रह मिनट का चार्ट देख लेते हैं। साथ साथ एक चीज़ और है कि ये लॉन्ग टर्म के लिए हो सकता है कि मतलब कि ये इसके अंदर और भी तेज़ी आने की संभावना भी हो सकती है, लेकिन पहले अभी एक नज़दीकी रजिस्ट्रेशन की बात करें तो वो जो है चालीस से बयालीस रुपए के आसपास का लेवल दिख रहा है, और वो क्यों दिख रहा है वो मंथली चार्ट के ऊपर हम देखेंगे। तो पंद्रह मिनट का चार्ट देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, एकदम से शॉर्ट टर्म की बात करें तो अभी इसका जो सपोर्ट एरिया है ये यहाँ पर छत्तीस रुपये के आसपास दिख रहा है, जो कि परसों मतलब कि बुधवार को जो है यहाँ पर इसने इस लेवल के आसपास थोड़ा सा अटका था। उसके बाद यहाँ पर जो कि ये लेवल जो है पैंतीस रुपये के आसपास है, तो पैंतीस छत्तीस छत्तीस के आसपास जो इसको एक अभी सपोर्ट मिल सकता है। और यहाँ पर देखें बोलिंजर बैंड लगाया है डेली चार्ट के ऊपर, तो यहाँ पर भी इसकी जो ऊपरी लाइन है इसके ऊपर अभी ये जो है चिपका हुआ है। तो ये इसकी ऊपरी लाइन के ऊपर जब तक रहता है तो एक जो है रजिस्टर्ड एक मतलब कि एक वहाँ पर जो है प्रॉफिट बुकिंग आने की संभावना शॉर्ट टर्म की बात करें तो जो है हो सकती है। जैसे कि यहाँ पर देखा आपने, हालांकि कितना देर तक जो है ये ऊपर टिका रहता है वो जो है वक्त बताता है, लेकिन यहाँ से अगर आप देखेंगे तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग आई थी, वापस से ऊपर चढ़ा, फिर यहाँ पर भी एक प्रॉफिट बुकिंग आई। साथ साथ जो इसकी ये मिडल लाइन है वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है, मिडल लाइन और उसके बाद ये निचली लाइन। तो मिडल लाइन जो है इसकी बोलिंजर बैंड की अभी जो है ये तैंतीस रुपये के आसपास है, और ये तीनों ही लाइन जो है यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं, इसके अंदर हर दिन चेंजेस भी होते रहते हैं। वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो इसकी ऊपरी लाइन पैंतीस रुपये के आसपास है, आने वाले हफ्ते में ये जो है सैंतीस रुपये के आसपास हो सकती है। साथ साथ यहाँ पर ज़रा देखें इसकी जो मिडिल लाइन है उसी के आसपास, ये वीकली चार्ट है, लंबा चार्ट है, पिछली बार यहाँ पर इसने इसकी जो मिडल लाइन है इसके आसपास इसने जो है सपोर्ट लिया था, तब ये नीचे थी, उसके बाद यहाँ पर भी इसकी मिडल लाइन के आसपास इसने सपोर्ट लिया है। तो इस बार भी अगर प्रॉफिट बुकिंग आती है तब की बात है, तो ये इस लाइन के, इसकी जो मिडल लाइन है उसके आसपास जो है इसको सपोर्ट मिलने की संभावना हो सकती है। इसीलिए मैंने बोला कि स्टॉप लॉस अगर देखें तो ये थोड़ा सा डीप हो सकता है अगर कोई ट्रेड लेता है तब की बात है। बाकी जो लोग इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं वो चाहे तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखते, मतलब कि रख सकते हैं इस लेवल के आसपास का, अगर वो प्रॉफिट में है तो। अब आगे देखते हैं इसके आरएसआई की बात, तो ये 64 के आसपास है, अभी ओवर बोट नहीं हुआ है ना ओवर सोल्ड है, तो एक न्यूट्रल कंडीशन जैसी यहाँ पर फिलहाल दिख रही है, लेकिन स्ट्रेंथ दिख रही है। और आगे देखिए इसका 21 दिनों का मूविंग एवरेज, इसके ऊपर भी नज़र रख सकते हैं, और 50 दिनों का मूविंग एवरेज। तो 21 दिन का मूविंग एवरेज भी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो है हो सकता है। जब तक इसके ऊपर बरकरार है तब तक ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ जो है वो बनी हुई है। और अब इसके ज़रा मंथली चार्ट ज़रा हम देखते हैं। पहले तो यहाँ पर देखें तो जैसे कि ये लंबा चार्ट है 2020 के आसपास से लेकर अब तक की बात करें तो यहाँ पर एक पैटर्न आपको दिखाई देगा, एक हायर हाई और हायर लो का सिचुएशन, जैसे कि ऊपर जाता है फिर थोड़ा कंसोलिडेशन, फिर ऊपर, फिर कंसोलिडेशन, फिर ऊपर, फिर कंसोलिडेशन, या फिर प्रॉफिट बुकिंग भी इसको कह सकते हैं। तो यहाँ पर भी ऊपर गया, यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग और कंसोलिडेशन थोड़ा सा लंबा रहा, उसके बाद वापस से इस हाई को ब्रेक किया तो ये अभी ऊपर आ रहा है। तो एक लॉन्ग टर्म की अगर बात करें तो यहाँ पर जो है एक ये तेज़ी का पैटर्न यहाँ पर कहीं ना कहीं बना हुआ है ऐसा लग रहा है। साथ साथ अब यहाँ पर देखें मंथली चार्ट ही है, ये लंबा चार्ट लगाया है, चालीस रुपये से बयालीस रुपये का जोन। शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये एक रजिस्टर्ड एरिया क्यों दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछली बार यहाँ पर इस लेवल के आसपास ये जो है काफ़ी लंबा, यहाँ पर ये, ये साल भी आप देख सकते हैं कि कौन से साल की यहाँ पर बात हो रही है। यहाँ पर और यहाँ पर दो बार इस लेवल के आसपास जो कि फोर्टी टू रुपीज़ के आसपास का जोन है, वहाँ पर इसने एक जो है बड़ा रजिस्टेंस फेस किया था। तो अगर यहाँ पर जाता है तो एक यहाँ पर शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये रजिस्टेंस फेस करने की इसकी संभावना हो सकती है फोर्टी टू रुपीज़ के आसपास, यानी कि चालीस से बयालीस के आसपास। एक से डेढ़ रुपये ऊपर नीचे भी आप रख सकते हैं बिकॉज ऑफ वॉलेटिलिटी अगर देखें तो। तो यहाँ पर इसकी मतलब की संभावना जो है अभी एक रजिस्टेंस की हो सकती है, शॉर्ट टर्म की यहाँ पर बात हो रही है। तो इस लेवल को मतलब कि आप नोट करके रख सकते हैं। तो छत्तीस रुपये का प्राइस है। तो जैसे कि हमने चर्चा की पहले, तो इसके अंदर जो है एक सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है उसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है पहला सपोर्ट दिख रहा है वो जो दिख रहा है थर्टी फोर रुपीज़ के आसपास का, और उससे भी पहले का जो सपोर्ट जो कि हमने बात की, एक तो ये थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास, उसके बाद थर्टी फोर, और उसके बाद थोड़े से बड़े सपोर्ट, एक थोड़े से दूर के सपोर्ट, बड़े नहीं बल्कि दूर के सपोर्ट देखें तो बत्तीस रुपये, और उसके बाद देखें तो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के आसपास ये यहाँ पर सपोर्ट दिख रहे हैं। और अगर रजिस्टेंस की बात करें तो नज़दीकी रजिस्टेंस तो इसका जो दिख रहा है वो है अड़तीस रुपये के आसपास, क्योंकि यहीं पर इसने कल के दिन जो है एक हाई बनाया था। उसके बाद जैसे कि हमने देखा एक तो फोर्टी रुपीज़ और उसके बाद देखें तो फोर्टी टू रुपीज़। अगर ये फोर्टी टू रुपीज़ को क्रॉस करता है अच्छे वॉल्यूम के साथ, तब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये उसके बाद जो है पैंतालीस रुपये से लेकर पचास रुपये तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है। लेकिन अभी फिलहाल ये जो लेवल है एक रजिस्टेंस साबित हो सकता है शॉर्ट टर्म की बात करें तो। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर आप चाहे तो नज़र बनाकर रख सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो इसके ऊपर हम टाइम टू टाइम अपडेट लाते हैं, टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस भी करते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.